राम नौमी के मौके पर बिहार के सासाराम जिले में हिंसा भढ़क गया था इस दुरान दो समुदाय के लोग आमने सामने आ गये थे जमकर आगजनी पत्रा हुआ था इस हिंसा के कारण केंद्रिया ग्रहमंत्रिया मिस शाह के सासाराम दोरे को रद्द करना पड़ा था अब इस हिंसा की मामले में भाजबा के पूरविधायक को गरफतार किया गया है बिहार पूलिस बारा गरतार किये गए भाजबा के पूरविधायक जवाहर प्रसाद बिहार XBJP MLA जवाहर प्रसाद पर राम नॉमी के दोरान दंगे भड़काने का रोप लगा है मेले जानकारuciones के अनुसार शुकरवार को देर राद विहार पोलिस ने भाजपा के पूराविधायक जवाहर प्रसाद को उनके घर लशकरी गंज से गिरफ़तार किया है भाजपा के पूर विधायक से पहले इसी मामले में पार्टी के तीन और नेताओं ने पुलिस के सामने सरेंडर किया था जवार प्रसाद बिहार के सासाराम विधानसभा शेत्र में पांच बार विधायक रह चुके हैं वे पहली बार 1990 में विधायक बने थे बीते चुनाओं में सासाराम विधानसभाद सीट जेडियो के खाते में चले जाने के करण उन्होंने चुनाओं नहीं लड़ा था राजे के अगले विधासभाचिनाओं में विजेपी ने से उनकी एक बार फिर शशक्त दावेदारी मानी जा रही है रामनोमी जुलुस के बाद सासाराम में हिंसा पत्थरबाजी और आगजनी मामले में पुलिस की कारणरवाही जा रही है